जय श्री कृष्णा। ब्रजवासी व्यंजन फ्रॉम मथुरा में आपका स्वागत है। मैं हूँ सीमा पांडे।
आज मैं आंवले की चटनी बनाऊँगी और कोई भी चटनी हो थाली का जायका बढ़ाती है। आंवले की चटनी खाने में टेस्टी के साथ साथ पौष्टिक होती है। ये स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। आंवले में मिनरल्स और आयरन के साथ साथ प्रचुर मात्रा में vitamin C होती है, जो कि स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। बहुत ही इजी तरीके से बहुत ही टेस्टी चटनी बन जाती है इसकी। मैं बहुत ही आसान तरीके से बताती हूँ। इसके लिए मैंने चार आंवले लिए हैं और 50 ग्राम धनिया और दो हरी मिर्च ली हैं जिनको छोटा काट लिया है। थोड़ी सी अदरक, आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच सूखा धनिया लिया है, धनिया पाउडर। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च ली है और ये हींग है एक पिंच, मैंने इसको पानी में घोल लिया है। और ये नमक है आधा चम्मच, टेस्ट के अनुसार आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने काला नमक लिया है। सबसे पहले मैं धनिया को थोड़ा छोटा छोटा काट लेती हूँ, क्योंकि चटनी में धनिया ना काटने से रेशे बन जाते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इस तरीके से मैंने सारे हरे धनिए को काट लिया है। अब मैं इसको जार में डाल देती हूँ, मिक्सिंग जार में। अब हम आंवलों को काट लेते हैं और हम आंवलों को साइड से काटेंगे और इसका जो बीच में सीड है उसको हम निकाल देंगे। आंवले की चटनी को आप रोटी, पराठे या चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे आंवलों को काट लेंगे। मैं अभी एक और आंवला काट के दिखाती हूँ। इस तरीके से हम सीड को हटा देंगे। अब मैंने सभी आंवलों को काट लिया है और इसमें मिला देती हूँ। अब इसमें हरी मिर्च, अदरक और ये मसाले हैं जीरा, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, इन सभी को मिला देती हूँ। आप टेस्ट के अनुसार नमक ले सकते हैं, क्योंकि काला नमक भी मिलाया है आधा चम्मच। और घुली हुई हींग को हम मिला करके इसको बारीक फाइन पीस लेंगे। हींग को आप घोल कर ही डालें और थोड़ा सा पानी मिलाएँगे इसमें और हम इसे बारीक पीस। हमारी चटनी पीस करके तैयार है, एक बार चेक कर लेते हैं। अब मैं इसे बाउल में निकाल लेती हूँ।
हमारी टेस्टी awla chatni बनकर के तैयार है। आप इस तरीके से awla chatni बनाइए, बहुत ही आसान है, और खाइए, सर्व कीजिए। अपने अनुभव मेरे चैनल ब्रजवासी व्यंजन में शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।